अब यह आपको इसमें पर्टिकुलर टॉपिक को चूच करते हैं अलग-अलग पेपरों को लेकर के भी लेक्टर बनाया जा रहे हैं जैसे अभी हम आपको बताएंगे पेपर टू का जो पार्ट भी है उसका अंगला लेक्टर इसमें फोर्टीन लेक्टर आपको दिये जा च अमंगपों से आप से लेवस देखेंगे उसमें यह टॉपिक है इसमें दो लाइन में भी क्वेश्चन आता है इसमें 100 वर्ड में भी आ सकता है इसमें फुल क्वेश्चन भी आता है यह वीडियो बनाएं उसके पहले मैं आपको एक सूचना और देता हूं कि MPPSC जो मेंस 2019 उसको ले करके टेस्सिरीस स्टार्ट करने वाले हैं 28 उट्योप एक्टूबर को इसका पहला टेस्ट रहेगा टूटल न्बर ओप्ट रहेगा इसमें 33 और यह जो टेस्सिरीस रहेगी इस सिर्फ उसर फ्सर प्लास्प में आप दे सकते हैं इसको online नहीं कर सकते हैं क्योंकि online में जो टेस्ट है उसको evaluate नहीं किया जा सकता online में सिर्फ prelims objective टाइप के questions किये जा सकते हैं ठीक तो इसके लिए आप contact कर सकते हैं आज का हमारा जो लेक्चर रहेगा वो मुख्य परिक्षा में एक टॉपिक है जन्म अम्रत्यू समंग उसको लेकर के उसमें देखें कौन-कौन से parameter रहेंगे क्या question आ सकता है इसको पूरा detail में समझने की कोशिस करते हैं सबसे पहले तो हम इसका एक introduction बणा लेंगे कि जन्म मृत्यू समंग कानक उख़िए किसी समदाई या किसी देश की संपूर्ण सामाजी आर्थिख विकास की चांच करने में सायक हो सकते हैं समुदाई में प्रजनन सकती यानि जो जिसे हम रिप्रोड़क्टिव पावर बहुत सकते हैं और मृत्यु धने समुदाई के संपुन स्वास्त और पोशन की सूचक होती हैं इस प्रकार से सामाज एक आर्थिक विकास की आवश्यक्ता को दर्शात है अब इसका हम थोड़ा स इरिया की पॉपूलेशन उनकी लिट्रेसी रेट उनकी जो रिप्रोड़क्टिव पावर है यहां इन सब चीजों के आंक्रे जुटाते हैं जो राश्ट्री और राजिस्तर पर जन्मदर मृत्युदर तता अन्य प्रजनन और मर्तियता सूचकों का विश्वस्नी वार्श में शुरू करते हैं बाद में फिर इसे पूरे देश में लागू कर दिया जाता है इसके आगे चलते हैं कि कौन-कौन से सोर्स इसमें जन्मरत्यु आकड़ों के अंतरगत रखे जाते हैं कहां से यह इंफॉर्मिशन जुटाई जाती है तो एक रहता है जो हर 10 साल के बाद हमारे जन्मरतर सेट की अंटाना सेंसस किया जाता है उससे विए यह लिए जनकारिया पराप्त होती है जंसंख्या रिgister maintain करके चलती है भारए सरकार उसेम हमें जयांकारी पराप्त होती है प्रतिदर्स संच्राफ योजना केमाध्यम से जानकारी राष्ट्री प्रतिदर्स सर्वेक्षंट नैस्टन सेंपल सर्वे जैसे हम बोलते हैं तो उससे भी जैनकारी मिलती है स्वास्ते सेवाओं का जो रहता है उससे और समय समय इसके अलाबा जो रोग समनंदी रइस्टर रहते इन सब kan एक जर्लाइस कीआ जाता है और वहां से हमें पूरे किसी क्षेत्रके बारे में किसी कम्यूनिटी के स्वादेuje में ने सटेट के बारे में जैनकारियां प्राप्त हो जाती है इतना लिखने के बाद फिर हम आगे क्या लिखेंगे इसमें वो भी जल्दी से देख लेते हैं कि कौन-कौन से तरीके होते हैं मैथड क्या होता है इन आकड़ों को निकालने का तो इसकी जो प्रमुक विदियां है सरस के तहट क्या किया जाएगा कि पूरे देश में डोर टू डोर जा करके नहीं पूछा जाएगा वो तो जन्सगरना जब की जाती है दस साल में उस समय आकड़े जुटा लेते हैं लेकिन सेंपल का मतलब आप समझो कि जैसे आप चावल बनाते हैं तो एक एक दाना चेट कर कि चावल पग गया या नहीं या बस उसमें से दो-तीन चावल निकाल के टेस्ट कर लेते हैं उसी प्रकार से यह सेंपल या सर्वे लेने का मेध़ट रहता है किसी शहर में किसी गाव में किसी कॉलोनी में कुछ लोगों को लेकर के उनसे डाटा क्लेक्ट किये जाते हैं तो पार्ट टाइम लोगों को रखा जाता है जैसे आंगनवाडी कर्मी होते हैं या टीचर्स हो सकते हैं और दूसरे के अंतरगत दूसरा जो फॉर्मूला है उसके अंतरगत क्या किया जाएगा यह फुल टाइम रहते हैं इसमें सुपर्वाइजर हर 6 मेने के बाद इंडिपे प्रेश अंतर नहीं है तो फिर यह आंकड़े फाइनली माल लिया जाते हैं और अगर उनमें डिफ्रेंस जादा आता है तो फिर डिफ्रेंस को फिर यहां पर वेरिफाई किया जाएगा कि कहीं किसी लेवल पर कोई सेंपलिंग में गल्ती तो नहीं हुई है ठीक गामिन पूरा गाउं विलेज चुन सकते हैं गाउं का एक छोटा सा भाग चुन सकते हैं तो इसकी लिए थोड़े से पैरामीटर बनाएगा है कि गाउं की जनसंख्या 2000 या उससे देखो तो उस ही गाउं को सैंपलिंग के लिए रखा जाएगा अरवन एरिया की बात करें शहरी क् और उसके उपर एक प्लास्टिक की सीट लगा देते हैं जिस पर ग्रिड बना देते हैं उस पर नमर लिख देंगे 1,2,3 अब उन्हें सर्वे करना है एक नमर तो एक नमर का मैप में कौन-कौन से रीजनते उनका कर लेंगे तीन नमर का करना है तो ऐसे सैंपलिंग के पर लेकाई यहां इसमें अगर हम और डेटेल में क्लासिफिकेशन करें डबल फोर डबल त्री ग्रामिंट रीजन को लिया जाता है और 3164 यह अर्वन एरियाज को लिया जाता है इसके अंतरगत लगवक 1.5 मिलियन फेमिली यानि 7.52 मिलियन पॉपुलेशन को कवर करके आंकड़े निकालते हैं अभी हाली में जो आंकड़े जारी किये गए थे जिसको 2013 14 15 15 में रिवायज होकर कि यह डाटा आये बस उन डाटा को हमें इसमें जन्मरत्य समंगों में रखना है तो हमने इसका स्टार्ट किया इस्टार्ट करने के बाद कौन-कौन से सोर्स होते हैं और इसके लिए कौन-कौन से मैथड होते हैं वो मैंसन किया इसके बाद अब हम आते हैं कौन-कौन सी चीजों को यहां पर एड़ करते हैं जैसे यहां पर पहला रहता है सामाने प्रजनंदर या इसे हम कह सकते है नॉर्मल जिसे वर्थ रेट भी कह सकते हैं नॉर्मल रिप्रोडक्शन रेट भी कह सकते हैं ये क्या होता है तो ये आपको लिख देनी है कि एक निर्धारित वर्ष में प्रति हजार जनन योग यायू वर्ग वाली महिलाओं में जीवित जन्म की वार्षिक संख्या ये सबसे ज्यादा डेथ रेट या मरत्युदर कहां पर है तो ओडिसा में 8.4 उसके बाद मद्यप्रदेश में 8 केरल और मणीपूर में 4.7 के आसपास है सबसे कम मरत्युदर जो है वो भी आप मेंसन कर सकते हैं तो डिस्ट्रिक नागालेंड वो सौरी नागालेंड इस्टेट वो डागालेंड और आगे बढ़ जाएं अगला इसमें जो लिया जाता है वो है शिशुमरत्युदर जैसे हम infant mortality rate के नाम से भी जानते हैं कि 1000 जन्र लेने वाले शिशुदर में होने वाली मोतों की संख्या उसको शिशुमरत्युदर के नाम से जाना जाता है अब यह जो भ प्हँले यहां पर पर्चारित करते थे मंत्रदेश को वी मारु राज की कैटेगरी से निकाल लिया लेकिन यह आंकड़े बताते हैं कि मंत्रदेश आज भी उसी कैटेगरी में बना वाला है तो वह political रहे रहती है जब वह बोलते हैं कि आप बीमारु राज जैने हैं ऐसे यहां पर नाइन है मड़ेपूर जहां पर टेन है केरल ट्वैल ठीक यह जो चीजें कि जाती है उसको ही जन्म मृत्यू समंगों में प्राकर्तिक संब्रति दर इसे हम नैचुरल ग्रोथ रेट भी कह सकते हैं तो सर्वोच प्राकर्तिक दर कहां पर है व्यार यह वह रेट रह जाता है सबसे कम प्राकर्तिक ब्रद्दी दर्वाले जो राज जी उसमें गो आ जाएगा केरल आ जाएगा देन तमिलाडू आ जाएगा अगर हम केंशासित प्रदेशों को भी इस केटेगरी में एड करें तो सबसे जो हाइस्ट ग्रोथ रेट है वह आती है दादरा इंड वह आता है 14.4 ठीक इसके बाद अगला कौन करसा टॉपिक इसमें ले सकते हैं जो जेंडर रेशियो की बात आती है तो जेंडर रेशियो क्या होता है वो भी यहाँ पर आप लिख सकते हैं कोई ऐसा बहुत बड़ी चीश नहीं आप लिख देंगे कि प्रत हजार पर और यह आकड़े अगर आपको ऐसा लगता है थोड़ा मिसमेच हैं जो आपके पास इंफॉर्मेशन है तो उसको करेक्ट करने लेकिन यह आकड़े करेंगे 2011 का जो सेंसस हुआ था उसके एकॉर्डिंग बीच में जो भी आकड़े आते हैं वो सिर्फ प्रेडिक्टेड होते है उस आयू की बात करते हैं तो अभिभारत सरकार के द्वारा यह टूथाज़न सिक्सें के बीच में जो डाटा रिलीज किये वहां बताया गया कि पुरुसों की जो जीवन प्रत्यासा यानि उनके जीवित रेने की जो उम्र है वो लगबग 68.35 यह और हमारे देश में इस प्रजनंदर के नाम से जानते हैं तो यह जैसे जनरल प्रोडक्शन रेट भी कह सकते हैं यह एक हजार गर्व धारण करने वाली उम्र वाली जो महलाएं रहती हैं इसको अगर हम एच के फैक्टर से काउंट करें तो 15249 कई देशों में कहीं पर यह 15244 भी लेखा है कुछ प्रजनंदर के नाम से जानते हैं तो कुल प्रजनंदर का मतलब रहता है कि एक कोई महला अपने जीवन काल में कितने वच्चों को जन्म देती हैं फिर आता है CDR यानी Crude Death Rate अशोधित मरत्युदर तो किसी भी नर्धारित समुदाय में प्रतिवर्स 1000 लोगों में होने वाली मौतों के रूप में जो संक्या रहती हैं उसे हम Crude Death Rate के नाम से इसका यह फॉर्मूला है आपको याद रहे तो यह बना सकते हैं कि एक वर्स में ह संक्या डिवाइड़ वाई जो एक उसका माद्य वर्स मीन यर ले लेंगे और मल्टिप्लाइड वाई 1000 इंफ्रेंट मौटिलिटी रेट यह हम पहले बता चुके हैं सिसुम रत्युदर तो यह डेफिनिसन वाज जोड़ देंगे ठीक इसके बाद अगला हम देखेंगे और कौन से आकड़ी लिए जाते हैं तो एमेमार मात्रत तुम्रत्युदर यह भी जन्म्रत्यु समंगों में मेजर है कि यहां पर क्या किया जाता है कि प्रतिक एक लाख जो यह इसको वन लेक पढ़ेंगे गर्वती महलाव में गर्वावस्ता के दोरान या गर्व के समाथ होन तो हम यहां पर उसे मात्रत मरत्युदर के नाम से जाते हैं इसके बाद फिर अगर इसका इंपोर्टेंस पूचा जाए मैं तो पूचा जाए तो मैं तो भी लिख देंगे कि जन्म मरत्यु के जो आकड़े हैं सरकार को यह बताते हैं कि सरकार के दोरा जो हैल्थ प्रोग्र तो सरकार अगर प्लान लंबे समय से चला रही है फिर भी इस रेट में कमी नहीं आती है तो उसको मॉडिफाई करने की जरुवत है उसमें परिवर्तन करने की आउश्यक्ता रहती है तो यह सारी चीजें हैं में इंपोर्टेंस में बता देनी है और फाइनली एक कंक्लूजन डिक करके यह कॉश्शन कंप्लीट कर देना है यह अगर फोल कॉश्शन के रूप में आता है तो अगर सिर्फ आप से 100 वर्ड में पूछते हैं कि जन्म रत्यू समख तो फिर आपको वो सारा सुरुवात की कहानी नहीं बतानी है कि यहां पर यह सुर करनाली है किसने स्टार्ट की थी तो सुरुवात में आपने देखा था कि भारत का महा पंजी एक जो कारियाल है रहता है उसके द्वारा प्रारम की गई है जिसके अंतरगर्द जन्मदर मृत्यूदर मात्रत्यूदर जीवन प्रत्यासा जैसे आंकड़ों को कलेक्ट किया ज अगले लेक्शर में जल्दी हम किसी नए टॉपिक मों लेकर के आगे बढ़ेंगे तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू सो मच